इसी तरह की गैंग्स्टर एक्ट में एक कारवाई की गई यहाँ पर भी आपको बता दें कि जबती की कारवाई हुई है कि संपत्ती कुर्क हुई है थाना मंटोला में गैंस्टर रेक्ट में वांचित आरोपी इमरान और इर्फान की संपत्ती कुर्क की गई इसको लेकर पुलिस ने तयारी कर ली थी आज दोपहर में आरोपी की घर पर मुरादी करवाई गई इसके बाद घर पर नोटिस चस्पा किया गया DCP City सूरज राई ने बताया कि गैंस्टर रेक्ट अधिनियम के तहट अवैद रूप से अर्जित प्रॉपटी को कुर्क किया गया जिकरित मकदमा अपराच संक्या 292 बटे चॉबिस अंतरगत गैंस्टर एक जिसमें गैंग लीडर इमरान एवं इसके साथी इर्फान के द्वारा मिलके अवैद रूप से अपराद करके संपत्ति अर्जित की जा रही थी ऐसा प्रकाश में आया तो उसी में गैंस्टर एक्ट के अंतरगत धारा 14.1 में आज चार संपत्तियां जिसमें से दो संपत्ति थाना शाहगंज में हैं एक थाना मंटोला में और एक थाना ताजगंज में हैं इन चारों संपत्ति की गैंस्टर एक चौदा एक सेक्शन के अंतरगत जबतिकरण की कारवाई की जा रही है इन चारों संपत्ति का जो मूल्य वो लगभग 2 करोड 80 लाख रुपए आंका गया है और इसी कारवाई के अंतरगत पुरी पुलिस फोर्स पहले शाहगंज में दो मकान है उसको कुर्व किया गया है और मंटोला म इस मकान की कुर्व की के लिए हम सभी यहां पर उपस्तित हुए हैं विदिक प्रक्रिया के द्वारा प्रॉपर मुनाद